क्योंकि देखो दोस्तों, आप परफेक्ट हो गई होगे। आप जब दसवीं में थे, बारहवीं में थे, आप ये थोड़ी सोचते थे कि मैं अगर फेल हो गया तो रेडी ही लगाऊंगा, राइट। हम ये सोचते थे पॉजिटिव माइंडसेट से कि हम पास होंगे, अच्छे नंबर्स लाएंगे, फिर ग्रेजुएशन करेंगे, फिर जॉब करेंगे एक्सेट्रा। वैसा ही माइंडसेट आपको ड्राइविंग के टाइम पे रखना है कि यार मैं छः महीने में परफेक्ट हो जाऊंगा, उसके बाद मैं अपनी कार से क्या एक्सपेक्ट करता हूँ, ये सोचकर आपको कार लेनी है। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आई होप सारे शेयर बिल्कुल ही बढ़िया होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं कि जब आप अपनी पहली कार लेते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है ताकि आप कोई रॉन्ग कार घर पे ना ले आएँ और आप वही कार लाएँ जिसकी आप डिज़ायर कर रहे थे या फिर जो भी आप फिलहाल के लिए उसे आप अपनी ड्रीम कार मानते हैं। और इस डिस्कशन में हम सारे पहलुओं के बारे में बात करेंगे कि पेट्रोल लेना है, सीएनजी लेना है, डीजल लेना है या फिर आपको ईवी लेना है। इनफैक्ट हम इस वीडियो में ये भी बात करेंगे कि कौन सा इंजन आपको लेना चाहिए, वन लीटर या फिर one point two litre, one point two litre turbo, one litre turbo, one point five या फिर 1.5 टर्बो। और साथ ही हम बात करेंगे आपको कौन सी कार लेनी है, आपको सेडान लेनी चाहिए, Hatchback लेनी चाहिए, Compact SUV या फिर mid size SUV. So channel पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, अगर हम सबसे पहले बात करें कि आपकी पहली कार कौन सी होनी चाहिए, तो यहाँ पर दो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा मैटर करती हैं। इन दो चीज़ों में पहली चीज़ ये आती है कि आपका बजट क्या है, which is obvious, and second चीज़ ये आती है कि आप एक एक्सपीरियंस ड्राइवर है या फिर आप एक बिगिनर हैं, ठीक है। इन दोनों के बीच में भी एक लेवल आता है जहां पर आपने कभी ना कभी किसी की कार चलाई होती है, सो उसको आप सेमी प्रो कह लो या फिर थोड़ा सा बेटर देन बिगिनर। सो आपको पहले डिसाइड करना है कि आपका बजट क्या है। तो यहाँ पर मैं अलग अलग बजट वाले लोगों को अलग अलग कार रेकमेंड करूंगा, क्योंकि एग्जैक्टली मुझे नहीं पता कि आपका क्या बजट है। सो इसलिए मैंने यहाँ पे तीन स्लैब बना रखे हैं। फर्स्ट मैं बात करूंगा जिनका बजट आठ लाख से नीचे का है, सेकंड जिनका आठ से बारह के बीच में, और फिर जिनका बारह से सोलह के बीच में, ठीक है। सो अब हम स्टार्ट करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं कि आप एक बिगिनर हैं और आप एक फर्स्ट टाइम कार ले रहे हैं। सो, मेरी सलाह से तो आपको कोशिश ये करनी है कि अगर आप पहली बार कार ले रहे हैं और आप बिगिनर ही हैं, आपने अगर ड्राइविंग सीखी ही सीखी है, सो पहली बार में मैं आपको मिड साइज SUV तो रेकमेंड नहीं करूंगा डायरेक्टली। हालांकि वो सब्जेक्टिव है, वहां पर फिर आपका फाइनेंशियल फ्रीडम वाला रोल प्ले हो जाएगा, क्योंकि अगर आप इफ इन केस उसे ठोकते हैं तो वहां पर एक्सपेंसेस ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप ये चीज़ मैनेज करने के लिए तैयार हैं कि भाई आप ज़्यादा खर्चा उठाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि लंबी कार है, शुरुआत में टर्न लेने में, पार्क करने में लंबी कार में थोड़े से इश्यूज आ सकते हैं। सो छोटी कार से शुरू करना अक्सर ज़्यादा समझदारी होती है। सो एज I said, ये सब्जेक्टिव है। अगर आप इतना कॉन्फिडेंस रखते हैं कि यार मैं बहुत क्विक लर्नर हूँ, सो डेफिनेटली आप वहाँ भी जा सकते हैं। सो मैं यहाँ पे ये रेकमेंड करूंगा जो बिल्कुल ही बिगिनर हैं और जो नए नए ड्राइविंग स्कूल से या फिर किसी फ्रेंड्स वगैरह के थ्रू सीख कर पास आउट हुए हैं, तो वो यहाँ पर कोशिश ये करें कि अगर आपका बजट आठ लाख या उससे नीचे है तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी सारे दरवाजे खुल सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादातर जो कार्स बिक रही हैं आज की डेट में अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो वो आ जाती है tata की पंच। उसका रीज़न यही है क्योंकि ये भाई एक लो बजट कार है और ये Compact SUV तरह दिखती है पर है माइक्रो SUV.
बिल्ड इसकी फाइव स्टार है, सो लोग काफ़ी कॉन्फिडेंटली इस कार को चला पाते हैं। यहाँ पर आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इंजन से, क्योंकि ऑलरेडी tata आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दे रही है, लंबी चौड़ी कार दे रही है, पावर अच्छी खासी दे रही है इंजन के अंदर, और ये कार कहीं भी चल सकती है, 1.2 पहाड़ों पर भी चल रही है, हर जगह चल रही है। हालांकि अगर आप कोई ऐसे शख्स हैं जो थोड़ी सी नॉलेज रखते हैं इंजन की, इवन दो आप अगर बिगिनर हैं, तो यहाँ पर मैं आपको अलग कार्स रिकमेंड कर सकता हूँ। अगर आपको कोई स्मूथ कार चाहिए तो आप स्टार्ट कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल ग्रैंड आई टेन से स्टार्ट कर सकते हैं, आप अगर चाहें तो बलेनो से स्टार्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी कार होती है बिगिनर्स के लिए। यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये देखना पड़ेगा दोस्तों कि सेफ्टी के थोड़े से कंसर्न्स रहेंगे आपको, और अगर आप इस बीच में फंस गए हैं दुविधा में तो आप एल्ट्रोस डीजल की तरफ भी जा सकते हैं, ये आपकी चॉइस रहेगी, वरना नॉर्मल एल्ट्रोस की तरफ भी जा सकते हो, पर अगेन आपको वहाँ पे थ्री सिलेंडर इंजन ही मिलेगा, फोर सिलेंडर इंजन आपको नहीं मिलेगा। सो, अगर आप यहाँ कंफ्यूज हो कि भाई मैं क्या करूँ, मैं स्मूथ इंजन की तरफ जाना चाहूँ या फिर मैं सेफ्टी की तरफ जाना चाहूँ, तो क्या बेटर ऑप्शन रहेगा। सो, दोस्तों यहाँ पर आपको ये समझना होगा, अगर आप कार लॉन्ग टाइम के लिए रखना चाहते हो, क्योंकि अगर आप बिगिनर हो और मुझे आपकी फाइनेंशियल प्रोफाइल नहीं पता, पर अगर आप कोई ऐसे बिगिनर हो जो अपनी कार को एटलीस्ट सात आठ साल तक रखना चाहते हो, बड़े स्वाद से चलाना चाहते हो, सो फोर सिलेंडर कार के इंजन यहाँ पे रिकमेंडेड होते हैं। अगर आप कोई ऐसे शख्स हो जो यार दो चार साल बाद फटाफट से पाँच साल के अंदर ही ड्राइविंग सीख के मूव ऑन करना चाहता है, तो मैं डेफिनेटली आपको आंख बंद करके tata की कार्स रिकमेंड करूंगा। आप tata के टियागो, पंच या फिर एल्ट्रोस कोई भी कार उठा लो, इनके जो मिड वेरिएंट्स होते हैं, टॉप पर मत जाना क्योंकि इतना पैसा लगाने की नीड नहीं है अगर आप फर्स्ट टाइम बाय कर रहे हो। जब मैं कहता हूँ देखो आपको इतना नीड नहीं है, मेरे कहने का सिंपली मतलब ये है कि ज़्यादा महंगी कार लेकर भगाने का मजा तभी है जब आप अपनी फुल पोटेंशियल पे चला पाओ। मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि ज़्यादातर जो बिगिनर ड्राइवर्स होते हैं ना, वो अगर रेगुलरली कार चला रहे हैं, चाहे वो जैसे मर्जी चला रहे हो, पर अगर वो रेगुलर चलाए जा रहे हैं, सो एक साल के अंदर अच्छे खासे प्रो हो जाते हैं, वो अच्छी तरह चलाना सीख ही जाते हैं। ज़्यादातर केस में प्रॉब्लम ये आती है एक साल बाद जब वो अपनी कार को पूरा समझ लेते हैं और जब वो किसी और की कार चलाते हैं, स्पेशली अगर वो tata कार के ओनर है, तो उनको डिफरेंसेस फील होने शुरू हो जाएंगे कि इंजन वाइब्रेशन क्या होती है, कार का कैबिन नॉइस क्या होता है, स्टीयरिंग वाइब्रेशंस क्या होते हैं, गियर शिफ्टिंग इशूज़ क्या आ रहे हैं। सो वहाँ पर थोड़े से इशूज़ आते हैं। हालांकि अगर आप इसे नज़रअंदाज करना चाहें तो बिल्कुल आप नज़रअंदाज कर सकते हैं। सो, वापस आते हैं, अगर आप बिगिनर है, आपका बजट आठ लाख रुपए के आसपास है, तो आप tata टियागो, maruti की बलेनो, इनफैक्ट स्विफ्ट, इनमें एक ही इंजन मिलता है आपको, या फिर अगर आप चाहें तो tata की पंच ले सकते हैं, एल्ट्रोस और ग्रैंड आई टेन, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग कॉम्बिनेशन है। सेफ्टी के लिए tata की कार चूज करो आप आंख बंद करके, और अगर आपको स्मूथ इंजन चाहिए, अच्छी हैंडलिंग, बढ़िया रिस्पॉन्स चाहिए इंजन का, तो वहां पर आप बलेनो या फिर आई टेन जैसी कार्स की तरफ भी जा सकते हो। सो दोस्तों अब बात करते हैं दूसरी कैटेगरी की, जहां पे आपका बजट आठ से बारह लाख का है। यहाँ पे मैं दोनों लोगों के बारे में साथ में बात करूंगा, चाहे आप बिगिनर हो या फिर आप मिड लेवल के हो, आपको ठीक ठाक कार चलाना आती है। सो यहाँ पर भी अगर आपको सेफेस्ट कार चाहिए तो tata की आप नेक्सॉन की तरफ जाइए, आंख बंद करके, ज़्यादा आपको नहीं सोचना है। पर अगर आपको लॉन्ग रन के लिए कार चाहिए कि भाई मुझे तो ना काफ़ी लंबी ड्यूरेशन के लिए रखनी है, आठ दस साल के लिए, मैंने एक बार ले ली, सात आठ साल चलाना चाहूँगा मैं, दिमाग खराब नहीं है मेरा, मैं अपने कार से काफ़ी अच्छी माइलेज एक्सपेक्ट करता हूँ, मैं अपनी कार को लॉन्ग रन के लिए चलाना चाहता हूँ, तो आप maruti की कार की तरफ जाइए, वहाँ पे आपको Brezza का ऑप्शन मिल जाएगी, या फिर आप Fronx की तरफ भी जा सकते हैं।
ये एक सब्जेक्टिव चीज़ है। Fronx यहाँ पर यही रोल प्ले करती है कि कुछ लोग जिन्हें Compact SUV टाइप वाइब ही चाहिए पर वो ज़्यादा बड़ी कार नहीं लेना चाहते, तो Fronx की तरफ जाते हैं। Fronx आपको Compact SUV में अच्छे खासे टायर प्रोफाइल, अच्छी खासी ग्राउंड क्लियरेंस, इनफैक्ट यहाँ पे थोड़ी सी बिल्ड भी इंप्रूव करी है Fronx ने, तो वहाँ पर आप जा सकते हो। इवन Brezza की भी जो सेफ्टी है ऑलरेडी 4 स्टार ग्लोबल एनकैप है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा इश्यूज नहीं आने वाले हैं। अगर आप ड्राइविंग स्किल्स में बिगिनर हो, आपको अपनी ड्राइविंग पे थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस है, पर आपको एक सुंदर कार चाहिए, उस केस में आप अदर ऑप्शंस की तरफ जा सकते हो, जहां पे आपको वेन्यू और सोनेट की तरफ भी आप जा सकते हो। ये काफ़ी सुंदर और प्रीमियम कार लगती है अपने बजट के हिसाब से, इनके लुक्स का कोई भी तोड़ नहीं है। इनफैक्ट अभी XUV 3XO भी आने वाली है, सो अगर आप चाहें तो यहाँ पर इन कार का वेट कर सकते हैं। XUV 3XO भी ग्लोबल एनकैप 5 स्टार आएगी और ये टर्बो इंजन आपको लाके देती है। सो अगर आपको ऐसे शख्स हो कि यार मैं Compact SUV लेता रहूँ, चाहे मुझे भी कम आती है पर मैं बाद में भगाना चाहूँगा, तो टर्बो इंजन की तरफ आप जा सकते हो। ये 12 लाख के आसपास आपको कार्स अच्छे खासे वेरिएंट्स इनके मिल जाते हैं। सो दोस्तों बात करते हैं तीसरी कैटेगरी की, जिनका बजट जो है 12 से 15 लाख रुपए के बीच में हो जाता है और यहाँ पर आपको एक बड़ी कार चाहिए, इवन दो आप चाहे बिगिनर हो या फिर आप सेमी बिगिनर हो। सो दोस्तों यहाँ पर जो हाईएस्ट सेलिंग कार हो जाती है वो है hyundai की creta। creta को कोई इंट्रोडक्शन की नीड नहीं है, Creta back to back highest number sell out करती है और लोगों का इस पर आंख बंद करके ट्रस्ट है। हालांकि अगर मैं आपको सच बताऊं, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसकी सेफ्टी के बारे में बात नहीं करते, हम करेंगे, पर इसकी जो ग्लोबल एनकैप है वो 3 स्टार सेफ है। पर इस कार की जो लुक्स है, इस कार का जो एक नाम चल रहा है, एक जो वर्सेटैलिटी है इस कार की, दिखने में जो एक डायनामिक इसका ओवरऑल निकल के आता है, रोड प्रेजेंस जो आती है, वहां पर लोग इसकी सेफ्टी को थोड़ा सा नजरअंदाज कर देते हैं। सो creta आपके लिए भी चॉइस बन सकती है। पर अगर आपको एक चाहिए वैल्यू फॉर मनी कार जो आपको अच्छी माइलेज भी दे और आपको ज़्यादा भगाने का शौक नहीं है, आपको अच्छी खासी रोड प्रेजेंस चाहिए, अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस चाहिए, तो आप ग्रैंड विटारा की तरफ जा सकते हैं। मिड साइज एसयूवीज में ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी कार निकल कर आती है, क्योंकि maruti की कार्स का क्या है ना दोस्तों, आपको रीसेल वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है। सो अगर आप Brezza, विटारा या फिर Fronx ये कार्स को लेते हो तो एक अश्योरेंस आपकी ये रहती है जो आपने पैसा लगाया है ना वो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देकर जाएगा। कल को जब भी आप अपनी कार बेचोगे तो रीसेल अच्छी मिलेगी। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, क्योंकि मैंने maruti के बारे में 3-4 लाइन ज़्यादा बोल दी, तो ये मत सोचना कि भाई मैं maruti की तरफ हूँ, मैं बिल्कुल maruti की तरफ नहीं हूँ। मैं एक बात क्लियर कर दूँ, अगर आपका बजट बनता है ना और आपको कार के ज़्यादा मज़े लेने हैं, सो इंटीरियर वाइज कार को भगाने के हिसाब से या फिर जो एक ड्राइविंग डायनामिक्स की जो बेस्ट पॉसिबिलिटीज़ होती है वो आपको hyundai में भी मिल सकती है, वो आपको tata में भी मिल सकती है। tata में अगर आपको चाहिए तो आपको 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर इंजन पे जाना होगा, वो आप एल्ट्रोज में भी ले सकते हो या फिर आप चाहे तो Nexon में भी ले सकते हैं। सो, वैसे ही अगर हम स्मूथनेस की बात करें तो hyundai में भी आपको काफ़ी अच्छे स्मूथ इंजन मिलते हैं। आपको ये चूज करना है कि आपको वैल्यू फॉर मनी कार चाहिए या फिर आप हर जगह जो भी सर्विसेज वगैरह होती हैं, पार्ट्स वगैरह होती हैं, हर जगह अगर आप 15-20% ऊपर पैसा देने के लिए तैयार हैं तो आप maruti के अलावा दूसरी कार्स पे जाइए। रीसेल वैल्यू का फैक्टर थोड़ा सा डाउन जरूर होगा। मेरा फर्ज दोस्तों यहाँ पर खाली आपको चीज़ों से अवगत कराना है। बड़ा भारी वर्ड बोल दिया मैंने अवगत, इसका मतलब होता है इंट्रोड्यूस कराना। सो मैं रियलिटी से आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ इन फ्यूचर कैसे कैसे चीज़ें होती हैं। सो सर्विस कॉस्ट वगैरह भी आपको maruti में थोड़ी सी कम पड़ती है as compare to other brands. So निष्कर्ष निकल के ये आता है कि जो बेस्ट सेलिंग कार चल रही है आजकल वो है tata punch, क्योंकि लो बजट में बेस्ट सेफेस्ट कार है वो। सो जब लोग नई कार लेते हैं तो ज़्यादा सोचते नहीं है कि यार मैं तो सेफ रहूँगा। सो थोड़ी छोटी कार भी है, टर्न वगैरह मारने में अच्छा रहता है।
और अगर हम बात करें दूसरे फैक्टर्स की तो बाकी कार्स में Brezza और Nexon टॉप कर रही है Compact SUV में। इनकी सेफ्टी भी ठीक ठाक है, Nexon की फाइव है, Brezza की फोर है। सो ये आपको अच्छा इंजन भी प्रोवाइड करती है Brezza इनफैक्ट, और Nexon में भी आपको टर्बो मिल जाता है। वो लैग वैग के इशू बाद में बात करेंगे, वो आपकी चॉइस है, सब्जेक्टिव चीज़ है वो, और आप थ्री एक्सओ का वेट कर सकते हैं। अंत में creta और विटारा मेरी चॉइसेस रहेंगी यहाँ पे। सेल्टोस की तरफ भी आप जा सकते हो अगर आप चाहो तो, पर लोग आजकल creta को चूज कर रहे हैं क्योंकि सेल्टोस की सेल काफ़ी ज़्यादा डाउन है, तो उसकी रीसेल भी कम है। वैसा ही हाई राइडर के साथ भी हो रहा है, इसलिए मैंने उनका नाम नहीं लिया। पर अगर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, अगर आप कार के शौकीन हो, आप इंजन लवर हो, आपको अच्छी खासी बिल्ड चाहिए, हाईएस्ट ग्राउंड क्लियरेंस चाहिए आपको मिड साइज SUV सेगमेंट में, तो भाई होंडा की एलिवेट कार आती है। ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। मैंने जिन भी कार्स के नाम लिए, चाहे एलिवेट हो, Nexon हो, Brezza हो, मेरे चैनल पे आपको सबकी शोरूम वॉक अराउंड्स की वीडियो भी मिल जाएगी, जहाँ पर शोरूम पे जा जाकर भी मैंने कार को शोकेस करा है, वो भी आप मेरे चैनल पे जाकर चेकआउट कर सकते हो। सो अगर आपके कोई भी डाउट है, फिर कोई भी क्वेश्चन रह गए हो तो डेफिनेटली कमेंट करना। मैंने यहाँ पे पूरी कोशिश करी है समझाने की कि एक बिगिनर को किस हिसाब से कार लेनी चाहिए। उसका माइंडसेट ये होना चाहिए कि अगले एक साल बाद जब मैं कार सीख लूँगा तो मेरी कार को कैसा परफॉर्म करना चाहिए। आपको उस चीज़ को नज़रों में रखते हुए कार खरीदनी है, ना कि बस ये कि आज मुझे कम ड्राइविंग आती है, मैं कहीं भी ठोक सकता हूँ तो मैं कोई भी कार ले लूँ, कोई भी इंजन ले लूँ। ये सोचकर बिल्कुल कार मत लो। हमेशा ये सोचकर कार लो कि अगर मैं परफेक्ट हो गया, क्योंकि देखो दोस्तों आप परफेक्ट हो गई होगे। आप जब दसवीं में थे, बारहवीं में थे, आप ये थोड़ी सोचते थे कि मैं अगर फेल हो गया तो रेडी ही लगाऊंगा, राइट। हम ये सोचते थे पॉजिटिव माइंडसेट से कि हम पास होंगे, अच्छे नंबर्स लाएंगे, फिर ग्रेजुएशन करेंगे, फिर जॉब करेंगे एक्सेट्रा। वैसा ही माइंडसेट आपको ड्राइविंग के टाइम पे रखना है कि यार मैं छह महीने में परफेक्ट हो जाऊंगा, उसके बाद मैं अपनी कार से क्या एक्सपेक्ट करता हूँ, ये सोचकर आपको कार लेनी है। सो आई होप मेरी वीडियो थोड़ी हेल्पफुल रही होगी, कुछ इनपुट्स आपको मिले होंगे। चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा नाम है हिमांशु, आप देख रहे थे Turbo Vs GT। मिलते हैं फिर किसी और दिन। Thank you so much for watching, bye bye, take care.